First Byte की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राविजग है I am my preferred partner, Teens Gallery, Shop No.3, S2S Aspire, God Road, Meron नमस्कार मैं राहू लुड़ा और आप देख रहे हैं First Byte.tv नागरिक्ता संसोधन कानून के विरोध में हिंसा करने वालों पर पुलिस का शिकन्जा लगातार कस्ता जा रहा है हिंसा में पुलिस पर गोली चलाने वाले तीन आरोपी, फैजल, दो अन्ये नकाब पोशों पर बीस, बीस हजार का इनाम गोशित करने के बाद SSP अजय सहानी ने इनकी कुरकी के निर्देश दे दिये हैं SSP का कहना है कि इस हिंसा में 24 मुकदमे दर्ज किये गए हैं इनकी जांच SIT कर रही है SSP का कहना है कि 50 बवालियों की शिनाक्त कर ली गई है सभी की गिरफतारी के वारंट कोट से लेकर या तो गिरफतार किया जाएगा या फिर इन सभी के घरों की कुरकी की जाएगी इसके अलावा उन्होंने बताया कि पुलिस फरार बवालियों के सरण दाताओं और उनके परिजनों के खलाब भी मुकदमा दर्जकर जेल बेजेगी इसके लिए सभी को नोटिस भी जारी किये गए हैं इसके अलावा पुलिस अन्य वान्शितों पर भी शिग्र इनाम घोसित करेगी ताकि बवालियों की गरफतारी जल्द से जल्द हो सके पुलिस अभी भी अन्य बवालियों की फोटो वे वीडियो फुटेज देख कर उनकी पहचान करने में चुट रही है और जो देख सामल में उनके घर बभी चीज़ेंगे। इस पूरे प्रक्रण में पीअफाई और स्टी पी आए की घुनका है वो बहुत नकारात्मक पाई गई उनके चार सदस्यों को गिरक्तार करके जेल वेजा गया जंगा भड़काने में पर्चे बाटने में बहुत सारी जग़े उनके भूंग्या निकल कर आ रही है और उन सभी मामलों में नामजुत करके उसमें विधिक कारवाई शुश्चित की जा रही है इस खाबर में बस इतना ही देखते रही है firstby.tv